Hello everyone, I am Orgho, 3rd year MBA student, A.M.S. Bhuvnesher तो welcome to Medcatalyst, आज हम बात करेंगे कि 1st year में जब मैं college आया था तो मेरा क्या experience हुआ था श्टार्टिंग में और धीरे धीरे वो experience क्या होते गया तो इस वीडियो का हम 3 पार्ट में फिर से divide करेंगे सबसे पहले बात करूँगा मैं college के experience के उपर, second बात करूँगा मैं hostel and other facility के उपर और थार बात करूँगा, A.J. City Bhuvnesher and the language Odia language तो मैं West Bengal से हूँ, मेरा जो खर है वो West Bengal जाडखंड and Odisha का border में है तो मेरा जो local language है उसमें क्या है कि Bengali, Odia and Hindi तीनों का mixture है तो language लेके as such कुछ issue नहीं था मेरे को, क्योंकि मेरे को पता था I know Odia a little bit and मैं कर सकता हूँ, Odia के बारे में ज्यादा इतना difficult है नहीं है language तो Odia सीख जाओंगा जल्दी ही, तो language लेके कुछ issue नहीं था तो सबसे पहले बात करते हैं कि college कैसे select हो था मेरा चार तरीक सायथ NEET का result और 18 को लिख ला था IMS का result तो चार तरीक जब NEET का result निकल गया उसके बाद All India counselling start हो गया उसके बाद state का result आ गया, state rank आ गया, उसके बाद state का counselling भी start होने वाला था तब document verification था तो मैंने document verification भी कर लिया था और उस time के आसपास aims का result आ गया था अठरा को और उसके पहले आठ तरीक को आया था जिपमार का result तो जिपमार में 205 हो था rank मेरे को थोड़ा चांस था कि सायथ जिपमार हो जाए या ओवला एक confusion था बट क्या हुआ कि पता चला मेरे एक senior है वहाँ पर जिपमार में मतलब मेरे school से थे 2017 बैच में तो पता चला कि language लेके बहुत problem होता है उदर और second problem था कि मेरे को खाने का एक issue है क्योंकि जो खाना होता है हमारा South Indian खाना वो North Indian से पूरा different होता है क्योंकि oil different होता है taste different होते तो यह दो इशू था तो यह दो इशू के वज़े से मैंने जिप मेर छोड़ दिया था तो उसके बाद 2016 2017 में मेरे जो स्कूल है नरंद्रपूर वहां से एम्स भुवनसर में दो senior आये हैं और एम्स दिल्दी में भी दो senior है तो मैंने सूचा कि ठीक अब फ सोचा फिर मैंने जो मेरा पहला चॉइस था स्टेट में एम सी के मिडिकल कॉलेज अपूल गाता तो मैंने उन दोनों के बीच में कॉम्परीजन किया में एम्स भुवनसर के बीच में तो इम्स भुवनसर आ गया जुन के पांच तरीक किया चार तरीक को एडमिसन था मेरा एडमिसन हो गया सब कुछ हो गया उसके बाद आगस्ट में हम लोग का ऐए तो अपर से पहले बात करते हैं कि जो पहला बात था मैंने बोला था COL फॉ अपर तो आगस्ट में कॉलेज आ गाए उसके बाद हमने अलग से होस्टल मिल गया P.G.1 ने तो हम फ्इु वान में रह टीम वार्क एसोसेशन बगएर बगएर टॉपिक के उपर पंदरा दिन का सेशन चलता रहा और उसके साथ सा थोड़ा आइडिया होने लगा कि क्या है क्या स्ट्रक्चर है क्या फेसिलिटी है क्या सिनियर जुनियर कैसे हैं तो यह सब कुछ धीरे-धीरे पता चलने लगा और एक चीज जो भॉत तफ लगा था इस टाइम में यार कैसे को लेज में आते हार महीणे एक्जाम देना पड़ता था हर महीणे 3-3 Εखाम देना पड़ता था anatomy physiology वाई कमिस्टी तीनों subject में exam दिना पड़ता था तो इनिस्याली वह बहुत बुरा फिल होता था कि यार कहां आ गया हर महीने तीन तीन एक्जाम हर महीने पढ़ते रहो, कुछ enjoyment नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो धीरे-धीर वह वाला चीज अड़ाप्ट हो गया, जो एक महीने में एक्जाम होता था, वो end of the one year और first year के बाद जब final exam होता तो पता चला कि नहीं, वो जो एक महीने वाला exam होता था it's good, तो उसमें हम कुछ तो पढ़ लेते थे, at least exam के बाहयना में कुछ तो पढ़ते थे, everyday आपका जो schedule होगा, उस schedule से class भी होगा, और उसके साथ-साथ clinical postings भी start हो जाते हैं second year से, first year में हम खुद से disection किये हैं, मुझे भी याद है मैंने पूरा एक body, human body का जो हमारा group को मिला तो 125 प्रोलमर को, तो हमने लगबख सारे चीज़ खुद से किये हैं, कुछ-कुछ चीज़ है, जो difficult होता है, brain या, neck कसर जो था, disection वो सेरने किये थे, बाकी सब चीज़ हम लोग खुद से किये थे, ऐसा बताते हैं कि हम disection करने के लिए जाते थे, जो I don't know कि कि किसी और college मे कोई भी state college में इतना absence होता है कि आप खुद से disection कर सकते हैं, आप खुद से देख सकते हैं चीज़, I don't know, इसमें कुछ आपका clinical knowledge बढ़ेगा कि नहीं, लोग बोलते हैं कि क्या ही फरक परता है, आप disection कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, बट मेरे को लगता है कि जो experience था, जो normal PCT होता है, part completion test, ओभी कोई भी college में होता है, part completion test, तो PCT होता ही रहेगा, आपका second year, third year, fourth year में, जो बहुत छोटे-छोटे topic के उपर होते हैं, तो as a such, academic के हिसाब से, एम्स भूबनेसर में थोड़ा tough होता है, थोड़ा pressure रहता है, academics के उपर, क्योंकि यहाँ पर, अगर N-1 का एक issue है, अगर आप 5 exam दे रहे हैं, आपको 4 exam में more than 50% लाना है, क्योंकि आपका 50% जो margin है, वो आपका pass या fail का margin है, तो उसके उपर आप लाएंगे, तभी आप final में अपियर कर पाएंगे, तो as academic part, एम्स भूबनेसर थोड़ा pressurized है, बाकी एम्स के हिसाब से, तो यह था college के उपर में, मेरा क्या experience वा था फरस्ट यहर में आके, तो अभी बात करूंगा second चीज के उपर, जो था hostel facility and senior junior interaction, क्या था, hostel life क्या था, तो आगस्ट में आ जाने के ब हमें बस दो लोग को एकी रूम मिलता है, यह जो मेरा रूम देख रहे हो, यही same size होता है रूम का, तो यह मेरा अभी current रूम है, जो मुझे first year का end तग मिल गया था, इस टाइम दो लोग एक रूम में रहते थे, मैं और मेरा रूम में टे एक साथ, तो जो रूम था, दो बे सारे चीज मिलेगा, बेड मिलेगा, टेबिल मिलेगा, चैर मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, और उसमें एक चीज़ फाइदा था कि हमें attached bathroom था, के बाद 2019 का मे महिने में हमारा hostel फिर से change हुआ, जो hostel मिला हुआ हमें up to fourth year तक मिलेगा, वो room, तो मुझे यह वाला room मिला, 315 D block, already म मैं आपको दिखा चुका हूँ room, तो इसमें भी क्या है, same size है room का, इसमें आपको extra क्या मिल गया, कि Almira मिल गया, first year के end तक, और उसके बाद इधर क्या एक difference है, वहां से, उसमें आपका attached bathroom था, क्योंकि वो PG hostel है, obviously attached bathroom होगा, तो इसमें common bathroom है, but as a such hostel के experience मुझे कभी नहीं लग है, तो कभी ऐसा हुआ नहीं कि बहुत time से line देना पढ़ रहे है, 3-4 लोग line में है, उसके बाद हमें bathroom जाना पढ़ रहा है, या नहाने के लिए 4-5 लोग time है, ऐसा कुछ होता नहीं है, generally कभी अभी तक face नहीं किया, मेरा 2 सल का नया hostel में अभी तक कभी हुआ नहीं है, तो यह था hostel का रहने का चीज, और current पूरा time रहता है, बहुत time current जाता है, जब भी current जाता है, एक plug जो है, इसमें एक plug है room में, उस plug में आपको current आता रहता है, क्योंकि जो emergency generator है, वो on हो जाते हैं, और उसके बाद गरम पानी आता है, 24 hour, गिजर है, हर एक floor में, हर एक side के bathroom में, और हर एक floor में एक एक करके filter है, water filter भी है, और उसके साथ-साथ आप लोग खुद पैसा दे के washing machine भी खरीद सकते हैं, जैसे कि हम लोग 15 लोग मिलके washing machine खरीदे हैं, तो हपते में हम लोग का एक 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 दो burger के turn आता है, बात करता हूं कि senior junior का क्या relationship था, क्या interaction होता था हमारा, जब हम पहले आये, starting में तो anti-ragging का जो चीज होता था, सब कुछ हमें बताया गया कि यहां पर कुछ ragging नहीं होते, generally हम पर कुछ ragging है भी नहीं, इसले कि हमारा क्या होता है कि हम senior junior जो interaction बोला जाते है, उसमें क्या होता है कि हम जाते हैं, बात करते हैं senior से, तो that a funny part also, like कोई कोई भी college मान लीजे, आप medical college हो, engineering college हो, general science का college हो, central institute हो, कोई भी college हो, उसमें एक senior junior का bonding रहना चाहिए, तो हमारा क्या होता है कि हो सबसे funny part था first year का, हमें क्या होता था कि हम जाते थे, हमें एक serial होता था हमारा, उसमें क्या बोलना होता है सबसे पहले, हम कहां से आये हैं, और उसके बाद हमारा क्या hobby होता है, वो हमें बोलना पड़ता है, और उसके बाद हमें बोलना पड़ता है, हमारा senior कौन कौन है हमारे state से, funny part था कि हमें सारे seniors का नाम याद रखना होता है, को मेरे state से यह है, मेरे इस district से यह है, तो यह वाला part जो होता कि नाम रटना है, senior काल ब कलेज़ का मैगाजिन लेको यह रिए सरे शिचाफ अब हे जो होता है उनका चेंज प्रोवकी शली मुच है किसी का प्रोफाइल किसी का मूत सब्सक्राइब करने के लिए अभी कभी खुटी है हम लोग गभी च्टी ऐसे लोग आजाओ ऐसे इंट्रेक्शन करेंगे थोड़ा तो जो जो पार्ट था बहुत बहुत मेमोरेस के साथ जुड़ा हुआ तो वो धीरे-धीरे कम हो चुका है, अभी तो सायद कोई senior junior के सब बात भी नहीं करता है, तो minimum एक interaction रहना चाहिए senior junior, नहीं तो एक जो bonding बनता है पढ़ाई के बारे में, college के problem के बारे में, कोई भी चीज लेके, कोई भी issue लेके, जो seniors का help होता है, कोई भी अलग source of help से अच्छ ही नहीं होता है, तो यह था मेरा all over hostel का experience, first year का, तो अब बात करेंगे कि last वाला part जो है, कि भूबनेसर सहर या भूबनेसर सिटी कैसा लगा, यहां का जो language उडिया, language कैसे है, कैसे हम लोग, कैसे हम लोग उसको cop up किये, या कैसे हम उसको सीखे, तो हमारा क्या था कि first year में हम हफते एक घंटा ओडिया class होता था, तो उसमें हमें क्या किया गया था कि जो minimum sentence होते हैं कि how are you, आप कैसे हैं, आप कहां से हैं, आप क्या करते हैं, आप क्यूं आए हैं, तो इनका ओडिया भर्सन हमें सिखाया दिया गया था कि आप उनों कूठना आसी ले, आप उनों ना क पूठे, कौनों पाई, दो शिक सेवें वार्स, आप टो लार्न, एंड वी आप टो यूज दोस थिंग्स, बट एक चीज़ और भी अच्छा था कि यहां कार पेसेंट जो हैं, थर्टी तो फॉर्टी परसेंट पेसेंट हिंदी समझ जाते हैं, ट्वेंटी तो थर्टी पर पर लिए था उस टाइम में, बट जो लोग साउथ से आये थे, उनको थोड़ा इसू होता है इनिसियली, क्योंकि जो ओडिया लेंग्वेज है, वो साउथ के सारे लेंग्वेज से अलग है, बिंगॉली, ओडिया इस डिफ्रेंट देंद ते लगूत अमील एंड मलालम ले ओडिया बंदा रहेगा, कोई ना कोई ओडिया थोड़ा बहुत आता है, ऐसा होता है, तो वो स्टार्ट करता है, उसके बाद क्या होता है, कि सारे लोग मिलके थोड़ा बहुत इन्पुट देते हैं, और उसके बाद पूरा हिश्ट्री हो जाता है, फिर उसके बाद पूर इस्व नहीं होना चाहिए मुझे इतना फिल होआ है मेरा फ़स्ट यार उसके बाद सेकेंड यार में जब क्लिनिकल पोस्टिंग होआ है उसके बाद अभी थाड यार का इंड होने वाला है तो मेरे को जितना भी एक्स्पिरेंस हो आए कि लैंग्वेश के बारे में हमारे यहां इतना भी डिफिकल्टी नहीं है था तो लैंग्वेश लेके उसके बाद जो यहां का टेंपरेचर तो एक फ्लक्ट्ट करता रहता है अभी मौसम अच्छा है तो अभी बारिस हो जाएगा अभी धूब आ जा था उसके बाद साइड जैसे कि थोड़ा दूर है पूरी है कुनार्ख है कपिलास है दारिंग बाडी है सिमली पाल जा सकते हैं बहुत सारे वाटरफॉल भी है तो यह सारे चीज जैसे हम एक-एक दिन का टूर होता है गुरुप बनके एक दिन या दो दिन का टूर होता सुब्ध जाते हैं पूरा दिन रहते हैं साम को रहते हैं फिर नेक्ष दिन सुब्स घों घूम घौम के फिर से रात को वापस आते हैं जो तीन साल साड़े तीन साल लगा था अल्रीड बोल चुका हूँ जो था कि हर महीने एक्जाम देने का बाद था और सेकेंड था कि हमें इनिशियल तीन-चार महीने एक होस्टिल के अंदर रहना होता था, उसी के अंदर ही खाना-खाने का सब कुछ था, हमें बाहर नहीं जाने देया जाता था, एक छोट एक्स्पिरियन्स होता है कैसा होता है फर्स्ट एर एम्स होने शर्म है उसका कुछ थोड़ा बहुत आइडिया में आपको दे पाया हूं आपको अगर आगे वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए आज के लिए इतना स्टे सेप्ट स्टे हैपी टटा